उत्र प्रदेश के अम्रोहा के पपसरा गाउं के निवासी पूर्व कैबिनेट मंत्री एवं चोधरी चरन सिंग के करीबी रहे स्वर्गे चोधरी चंदरपाल सिंग की मोत के बाद शोक सभा का आयूजिन किया गया शोक सभा में आज रास्ठी लोकतल के महासाचीव जियंत चोधरी पहुंची इस दोरान उन्होंने विपक्ष पर जम कर हमला बोला और उत्र परदेश में कानून विवस्था को चोपट बताया उन्होंने भाशपा सरकार पर निशाना साते हुए दिली उन्वस्टी में हुए हमले का भी जिक्र किया और भाशपा सरकार के साथ साथ प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को भी निशाने पढ़ लिया उन्होंने गन्ना मुल्य व्रिधी ना किये जाने का भी मामला उठाया और कहा कि देश के किसानों को सोचना चाहिए कि वेहे लोग अब इन मुद्दों को अधार बना कर वोटिंग करें अम्रोहा से समधाता महुमेद आसिप की रिपोर्ट यूपी में लॉन ओर्डर की सिती बहत खराब है और अपराद के जितने मामले हैं वो बढ़ते जा रहा है संगीन अपराद है देखिया आपने देखो देश के राधानी नहीं बच रही है कोई उन्वर्सटी नहीं बच रहा हुआ उन्वर्सटी में घुसके मारा जा रहा है और वो लोग कौन है आप पहन के घुसरे हो लुक है कि पूरे देश को पता है आप लोग कौन है तो कही ना कही परदा हट गया मगा अटा हट जब आपका मानना यह है तो किसान की जब बात आएगी तो सरकार गंजूसी तो करेगी देश के किसानों को सोचना चाहिए जब तक हम वोट का अधार इन मुद्धों को नहीं बनाएंगे जब डेश्च पाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब, शेर आड़ सब्सक्राइब करें हैंने वाद